हाँ बोलिए, जय हिंद जय हिंद जय हिंद। या मेरे साथियों, आज ये टॉपिक है विराम चिन्ह, इसमें से दो या चार प्रश्न आ, दो आ, दो दो नंबर या चार नंबर, एक या दो प्रश्न आना तय है, पक्का पक्का आएगा। और इसके बारे में बहुत अच्छी तरह से सामान्यतः ग्रामर में कम पढ़ाया जाता है, अच्छी तरह से समझाया भी नहीं जाता और गलती हो जाती है। मैं कोशिश करूँगा कि आप लोग इसमें बिल्कुल मास्टर हो जाएँ, बहुत अच्छी तरह से इसका कमांड हो जाए विराम चिन्ह को लेकर, और आप इस टॉपिक में कोई गलती न करें। मैम जिन लोगों को देख रहा हूँ, छोटू सिंह, सुनीता, योगेंद्र, मुकेश और गोपाल, गोपाल मकवाना, और ये है विष्णु, खुशी, खुशी यादव और जीत और अशोक तंवर, और इसके साथ है आ, ये पल्लवी, पल्लवी पूनिया, राजरानी चतुर्वेदी, सुनीता बंशीवाल, बिल्कुल जय हिंद, और गोपाल मुखवासरा और छोटू सिंह एंड सौरभ सिंह एंड तन्मय चौधरी और बिल्कुल ऋतिक और उमाशंकर, दिनेश जोशी, उमाशंकर कवि, कवि मुरली, राम और अरुण और बनवारी, राम सिंह, सुनीता और कृष्ण तंवर और वासुदेव और तब या वासुदेव और वीरेंद्र और बनवारी और कवि बनवारी और वासुदेव यादव। ओके, मैं सबका सम्मान करता हूँ और आगे इसको पढ़ते देखो इसमें क्या बात है। ये देखो विराम चिन्ह, पंक्चुएशन। विराम का मतलब रुकना। अगर वाक्य बोलते हुए आप अर्थ को स्पष्ट करने के लिए रुकेंगे तो उस रुकने के लिए भी तो कोई चिन्ह चाहिए ना, और अगर नहीं रुकेंगे तो फिर अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। रुको मत जाने दो, और रुको मत जाने दो। अब देखो कहाँ रुक रहे हैं, रुको मत जाने दो, तो रुको के बाद में रुको, रुक गए, और रुको मत जाने दो, मत के बाद रुके। अब इसको व्यक्त कैसे करेंगे बताइए? इसका इसके लिए कॉमा लगेगा ना, कहीं रुको के बाद कॉमा लगाएँगे तो फिर रुको मत जाने दो, और अगर मत के बाद कॉमा लगाओगे, रुको मत जाने दो, तो फिर अलग अर्थ हो जाएगा, अलग अलग अर्थ हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि जो जहाँ बोलते समय अर्थ को स्पष्ट करने के लिए हम रुका करते हैं उसका भी चिन्ह होता है। रुको का तो चिन्ह है, ये रहा रुको, ये रुको का चिन्ह है, र उ क ओ रुको, और फिर ये रुक जाने का मतलब रुको और मत जाने दो। तो आप देखिए इस, इसको आज हम पढ़ने वाले, ये विराम चिन्ह। अब देखो ये विराम चिन्ह है देखो, मूलतः ये विराम चिन्ह नहीं है सभी। हम, हमें इनको कहना चाहिए, मैंने इस किताब को बिल्कुल नए ढंग से लिखा है, इस चैप्टर को भी बिल्कुल अलग ढंग से लिखा है, और जो किताबों और किताबों में मिलेगा भी नहीं। या देखो, आ लिपि चिन्ह, ये लिपि चिन्ह है। आ देखो, सौरभ सिंह चौधरी कह रहे हैं, मेरे नाम लेते ही आ, नाम लेते अच्छा लगता है तो यस, मेरा, मेरे नाम से मैं मैं लेना चाहूँगा, मुझे भी अच्छा लगता है आपका नाम लूँ मैं, और यही नाम आपका पुलिस एकेडमी के अटेंडेंस रजिस्टर में ट्रेनिंग के दौरान हो और आपका नाम वहाँ भी लिया जाए। सुरेंद्र सिंह, पेमाराम चौधरी और ये सूर्य रुद्र प्रताप सिंह है, ये तो बिल्कुल ऑफलाइन का है, बिल्कुल मुझे मालूम है, सामने बैठते थे, बहुत एक्टिव बच्चा रहा है। यार संदीप चौधरी, और हिंदी के बिना सुबह की शुरुआत नहीं होती, दिनेश जोशी कह रहे हैं, बिरदाराम देवासी, आत्मोत्सर्ग, आत्मोत्सर्ग या आत्मोत्सर्ग कौन सा शब्द शुद्ध है, तो दोनों भाई साहब आपने तो मुझे तो एक ही जैसे लिख दिए, दो एक ही लिख दिया। या खुशी यादव, द बारह बजे वाली क्लास से हमारे सभी आउट क्लियर हो रहे हैं, हम जीवन भर कृतज्ञ रहेंगे। बारह, साढ़े बारह बजे वाली क्लास से हमारे डाउट क्लियर हो रहे हैं। यास, वो तो साढ़े बारह बजे वाली क्लास, वो तो बिल्कुल बाकायदा बाकायदा क्लास है वो तो। और ये ये भी यहाँ पर भी, यहाँ भी आज देखना क्या क्या डाउट क्लियर होते हैं। Okay, Ratan Singh, Prateek and Mukesh and Jeet and Surendra, Surendra, Ratan Singh and Pankaj और सुरेंद्र योगेश और अजय टांडी और बिंदर सिंह हनुमानगढ़ और विजय सिंह, अभय सिंह सिंह, अभयराज सिंह और बिंदर सिंह और सुरेंद्र सिंह और प्रदीप जाडा, ये सबको नमस्कार। देखिए, देखो लिपि चिन्ह है मूलतः इस लिपि चिन्हों में कुछ तो रुकने को लेकर के चिन्ह है। रुकने का मतलब है विराम, और कुछ विराम इतर चिन्ह है। विराम इतर का मतलब है विराम के अलावा। अब ये देखो, माता पिता, माता और पिता। अब बताओ इसका विराम से कोई मतलब नहीं, इसमें सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि दो अर्थ की इकाइयाँ, दो संज्ञाएँ हैं और दो संज्ञाओं को हमने जोड़ करके समास बनाया, इसका रुकने से कोई मतलब नहीं। तो ये विराम है, विराम, विराम चिन्ह है ही नहीं ये, लेकिन ये लिपि चिन्ह है, ये लिपि चिन्ह का तो कुछ तो रुक, लेकिन रुकने को लेकर अभी जो कॉमा बता रहे थे, अर्ध विराम बता रहे हैं, पूर्ण विराम बता रहे हैं, विस्मयादि बोधक चिन्ह आ रहे थे, वो सब विराम चिन्ह है। देखो ये प्रश्न आ गए, ये सब चिन्ह है, इसमें ये तो रुकने को लेकर है, ये अल्प विराम है, ये, ये जो है हमारा अर्ध विराम है। तो देखो कैसे ये अल्प विराम है, ये अर्ध विराम है, और ये भी रुकने को लेकर है।
ये अपूर्ण विराम है और ये पूर्ण विराम है और ये है प्रश्नवाचक चिन्ह, ये विस्मय आदि बोधक चिन्ह। ये सब एक वाक्य के बीच में इसलिए रखते हैं कि इसमें कहां रुकना चाहिए इस बात को। लेकिन ये सभी प्रश्न, इसका रुकने से कोई मतलब नहीं, विराम से मतलब नहीं। लेकिन हमने तो सबको इनको विराम चिन्ह में डाल दिया, यही तो गलती है। ये लिपि चिन्ह है, सब लिपि चिन्ह कहना चाहिए। और लिपि चिन्ह में ये है विराम चिन्ह और ये विरामेतर चिन्ह। देखो ये हाइफन माता पिता के बीच लगता है और ये डैश लगता है लंबा करने के बाद में, ये दो बिंदी के बाद में डैश लगता है, ये एकल अवतरण चिन्ह है, ये अवतरण या उद्धरण चिन्ह है, और सिंगल इन्वर्टेड कॉमाज और इन्वर्टेड कॉमाज, ये हमारा छोटा ब्रैकेट है, ये बड़ा ब्रैकेट है, और ये देखो कैसे आप बीच में जो है लोप चिन्ह है आपका, और ये हंस पद है हमारा, और ये बिल्कुल वैसा का वैसा अनुकरण चिन्ह है उसी तरह से, और ये बिल्कुल संक्षिप्त करने के लिए हमारा चिन्ह है। ये सब विराम से इतर चिन्ह है, सबको पढ़ेंगे परीक्षा में, इस कुछ में से कोई भी आ सकता। अब देखो यह है पूर्ण विराम। सबसे पहले इसको देखते हैं। लेखक का आशय पूर्ण होने पर, पूर्ण होने पर यह पूर्ण विराम लगता है। अंधेरा हो गया, बात पूरी हो गई ना, अंधेरा हो गया, एक सूचना दे रहे हो, पूर्ण विराम। मुझे मालूम है आप क्या चाहते हैं। देखो यहां पर प्रश्न गलती कर देंगे आप, यहां क्या देखते ही आप क्या प्रश्न लगा दोगे, ये लगा दोगे, मुझे मालूम है आप क्या चाहते हैं। ये तो तब लगना चाहिए जब कोई प्रश्न हो, ये प्रश्न ही नहीं है, यहां तो पहले से मालूम है। मुझे मालूम है आप क्या चाहते हैं, मुझे मालूम है आप जो चाहते हैं, क्या जो कह दो। ये क्या प्रश्न नहीं है? जब प्रश्न नहीं है तो यहां पूर्ण विराम आएगा। मुझे मालूम है आप क्या चाहते हैं। वह क्यों नहीं आ रहा उसने मुझे नहीं बताया, यह प्रश्न ही नहीं है। ये क्यों का, क्यों का प्रश्न नहीं है, वह क्यों नहीं आ रहा, वह जिस कारण से नहीं आ रहा उसने मुझे नहीं बताया। यहां क्यों प्रश्न नहीं है, यहां तो जिस कारण, वह जिस कारण से नहीं आ रहा उसने मुझे नहीं बताया, उसने कारण, उसने नहीं आने का कारण मुझे नहीं बताया। तो देखो उसने मुझे नहीं बताया, पूर्ण विराम लगेगा। ये क्या आ गया तो भी लगेगा, क्यों आएगा तो भी लगेगा। इस वाक्य को देखिए, ये सब गल, ये गलती होने के ये मामले हैं, ध्यान से देखने हैं। एक नंबर है, एक प्रश्न है, एक प्रश्न का मतलब दो नंबर, दो नंबर में फी तो चली जाती है। इसलिए सोचिए वह कैसे नाचती है सब जानते हैं। प्रश्न है क्या, अब कैसे की जगह जैसे आ जाए, वह जैसे नाचती है, सब जानते हैं। सब जानते हैं ना? प्रश्न कहाँ पूछा? अगर प्रश्न नहीं पूछा तो क्या, क्यों और कैसे के आधार पर प्रश्नवाचक चिन्ह मत लगा देना। यह पहली चेतावनी दे रहा हूँ मैं आपको। यस, आम कैसे खाते हैं सबको पता है, बिल्कुल सबको पता है ना। आम कैसे, तो कैसे से विश्व नहीं होगा। प्रश्नवाचक चिन्ह देखिए, प्रश्नवाचक चिन्ह में जब आप प्रश्न पूछोगे तो उसका उत्तर मिल सकता है, ध्यान रखना। देखो, प्रश्न, जिज्ञासा, क्या, कब, कैसे, कहाँ, कितने, क्यों, किसने, किन्होंने, इन प्रश्नों से बनता है। क्या आप दिल्ली जाएँगे? बिल्कुल प्रश्न है, उसका उत्तर आ सकता है, उत्तर मिल सकता, हाँ जाऊँगा या नहीं जाऊँगा। आप कब उठे थे? पाँच बजे उठा, छह बजे उठा, आठ बजे उठा, आठ बजे उठा था। उत्तर है। आप ये काम कैसे करेंगे? ऐसे करूँगा, ये करूँगा, पहले ये करूँगा, फिर ये करूँगा, फिर ये करूँगा, सबके उत्तर मिल सकता है। तो आप सोचिए, प्रश्नवाचक चिन्ह वहाँ लगेगा जहाँ प्रश्न हो। ये देखिए, मुझे मालूम है आप क्या चाहते हैं, प्रश्न ही नहीं है यहाँ, तो पहले से मालूम है। बताइए तो ये आप क्या चाहिए, आप क्या चाहते हैं? ये देखिए, बताइए तो आप क्या चाहते हैं, ये भी नहीं है प्रश्न, आदेश है। बताइए तो सही आप क्या चाहते हैं, बताइए तो सही, बताने पे ज़ोर है। वह क्यों नहीं आ रहा, उसने मुझे नहीं बताया, उसने मुझे नहीं बताया, यह सूचना है। वह क्यों नहीं आ रहा, उसने मुझे नहीं बताया, बता रहे हो, देखो भाई उसने मुझे नहीं बताया, यह है बात। तो देखिए, जब तक ये ये भेजा है ना, इस भेजे का इस्तेमाल करने की बात है। ये भेजे का इस्तेमाल नहीं करोगे तो यहाँ भी गलती करोगे। या बिल्कुल आप देखो यहाँ पर कौन कौन बच्चे आ गए हैं, मनीष सोनी, तन्मय चौधरी और अमित फौजदार भरतपुर से, और ये है मनीष सोनी, नमस्कार आपको, तन्मय चौधरी एंड अनिल कुमार और बिल्कुल विष्णु कुमार। या क्या या देखो आप कहाँ गए थे, प्रश्न है। वहाँ कितने लोग थे, प्रश्न है। आप उदास क्यों हैं, प्रश्न है। आपको किसने किन्होंने बताया, प्रश्न है। आप खाना खाएँगे, कोई क्या कुछ नहीं है, केवल प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है, यह भी प्रश्न है। आप खाना खाएँगे, बोलने के अंदाज से, बोलने के अंदाज से, ये ध्यान रखना चाहिए मतलब। अब देखिए, विस्मय आदि, और इससे बनता विस्मयादि।
अर्थात विस्मय आदि में कौन कौन है? विस्मय आदि में कौन कौन शामिल है? घृणा, अफसोस, खुशी, चिंता, भय और फिर भी आदि। इन भावों को जब व्यक्त के भावशीलता, भावों को व्यक्त करते हैं, तब जाकर के बाप रे बाप ये काम कैसे होगा? ओ, आप इतने जल्दी आ गए, ओहो मुझे तो बहुत ज्यादा डर लग रहा है। जब भी आप अपने भाव को व्यक्त करेंगे ये चिन्ह लगाएँगे, ये वाला। अब देखिए आगे एक्सरसाइज होने वाली है। अरे आप इतने कमजोर हो गए, अरे में तो लगेगा ही लगेगा, यहाँ भी ये भी तो है, आप इतने कमजोर हो गए। प्रश्न थोड़े पूछ रहे हो, आश्चर्य व्यक्त कर रहे हो, आप इतने कमजोर हो गए, आश्चर्य। छी, तुम इतने गिर सकते हो, इतने गिर सकते हो, यहाँ भी पूर्ण विराम नहीं आएगा। छी, यहाँ भी है घृणा, यहाँ भी घृणा है, पूरा वाक्य में घृणा भरी पड़ी है। या आप प्लीज ये छिपकली मेरी तरफ मत फेंक देना, प्लीज, डर रहे हो ना, प्लीज ये छिपकली मेरी तरफ मत फेंक देना। भय। आगे देखिए, काश हम पहले ही मिले होते, काश हम पहले ही मिले होते। प्रेम। बदमाश, मैं तेरे को कच्चा चबा जाऊँगा, कच्चा चबा जाऊँगा। क्रोध। यहाँ पर भी विस्मयादि बोधक चिन्ह, <coughs> ये भी तो देखो विस्मयादि बोधक। या हाय, किसी की मौत ऐसे भी होती है क्या? हाय होती है क्या? प्रश्न नहीं है ये, अफसोस है। अब देखिए आश्चर्य, घृणा, भय, प्रेम, क्रोध और अफसोस। राइट, इसका मतलब क्या हुआ सर? या संबोधन करने के लिए भी विस्मयादिबोधक, ये ध्यान रखना, इसके लिए भी विस्मयादिबोधक चिन्ह काम क्या आता है? संबोधन चिन्ह भी काम आता है। लड़को तुम्हें कल आना ही होगा, लड़को। हम लोग एक और ध्यान दीजिए, ये शब्द शुद्धि का प्रश्न है, शब्द शुद्धि का भी। लोग यहाँ लड़कों लगा देते हैं, हम लिखते हैं लड़कों, ये तो सही है, लड़कों के लिए, तो यहाँ लड़कों में तो बिंदी सही है, लेकिन लड़कों विस्मयादिबोधक ही। सुनो, ये गंदा काम दोबारा नहीं होना चाहिए, सुनो, ये विस्मयादिबोधक चिन्ह है।
दोस्त, तुमने फ़ोन किया, मुझे अच्छा लगा। दोस्त, अब यहाँ कई बार जो है कोमा से भी काम चल जाता है, लेकिन सही तो यही है। जब आप कह रहे हैं दोस्त, या अब अपूर्ण विराम, ये देखो उपविराम चिन्ह, इसको अपूर्ण विराम भी कहते हैं और उपविराम भी कहते हैं। या देखो, एक मंतव्य को दो भागों के बीच लगता है। अहिंसा मनुष्यत्व है, हिंसा पशुत्व। एक बात यह कह दी और इसी की टक्कर की दूसरी बात यह कह दी और दोनों के बीच में यह लगा दिया, अहिंसा मनुष्यत्व है, हिंसा पशुत्व। ये अलग बात है, ये अलग बात है, दोनों का संबंध तो है ही। कृष्ण ने अर्जुन को प्रेरित किया, युद्ध शुरू हो गया। ये देखिए, एक घटना ये घटी, कृष्ण ने अर्जुन को प्रेरित किया और नतीजा क्या निकला, युद्ध शुरू हो गया। व्यक्ति में तीन गुण होते हैं। अभी ये भी काम आता है, विवरण चिन्ह आगे, ये और ये दोनों ऐसे आपस में हो जाते हैं। तीन गुण होते हैं, सत, रज और तम। तीन गुण होते हैं, सत, रज और तम। देखो नाटकों में, नाटक देखे होंगे आपने, एकांकी नाटक, यह है चरित्र। चरित्र के बाद में दो बिंदी आपने देखी होगी। राम से कह रहा है आप अयोध्या चलें और राज करें, भरत कह रहे हैं राम से। तो देखो आप, भरत भरत के बाद में ये, यानी अब ये भरत का कथन है, राम से कह रहे हैं, ये ब्रैकेट में, ये ब्रैकेट आएगा, आगे ब्रैकेट भी बताएँगे। आप अयोध्या चलें और राज करें, पूर्ण विराम है। राम, भाई अब ये संभव नहीं है। भाई राम, देखो राम ये कह रहा है और भाई संबोधन चिन्ह है और यहां संभव नहीं है, पूर्ण विराम। ध्यान से देखते चलिए, ये सब सारा मामला अच्छी तरह से समझने का। इसमें जब तक वाक्य का भाव नहीं समझोगे, ये विराम चिन्ह आपके समझ में नहीं आएंगे। ये देखिए अर्धविराम, यह है सेमी कॉलन, ये कॉमा है और ये सेमी कॉलन। देखो अर्धविराम कहां लगता है, बड़े वाक्य में उपवाक्यों के बीच विराम देने के लिए। बड़ा वाक्य हो और वो छोटे छोटे उपवाक्यों में हो, उनके बीच। देखो देखो ये बड़ा वाक्य, पूर्ण विराम तो यहां लगा, लेकिन दो जगह इसमें अर्धविराम लगा। ये उपवाक्य है पूरा, लोग इकट्ठे हो रहे थे, स्त्री पुरुष जत्थों में आ रहे थे, भीड़ बढ़ती जा रही थी, पूर्ण विराम। तीनों एक बात है, ज्यादातर ज्यादा लोगों के आने की बात हो रही थी। आप चाहे तो इसके तीन वाक्य बना देते, ये ये बना सकते थे, लेकिन अगर आपको तीनों को कनेक्ट करना है, कुल मिलाकर के आपको काफी भीड़ दिखानी थी, उसकी प्रक्रिया आप बता रहे हैं। प्रक्रिया ये लोग इकट्ठे हो रहे थे, स्त्री पुरुष जत्थों में आ रहे थे, ये उपवाक्य है और ये पूरा का पूरा वाक्य, पूरा का पूरा वाक्य ये कि लोगों के इकट्ठा होने की बात को आपने तीन टुकड़ों में कहा और तीन टुकड़ों को मिलाकर के आपने ये बात कही कि लोग वहां काफी संख्या में एकत्र हो रहे थे। उसमें पहले ये कहा, ये उपवाक्य, ये क्रिया है, हो रहे थे, और इसमें अर्धविराम लगाया। अभी विराम का बताऊंगा ये कहां लगता है, ये छोटी जगह लगता है, इस, जैसे राम और नरेश यहां लगेगा, लेकिन ये तो पूरा उपवाक्य है, इस पूरे उपवाक्य के बाद में अर्धविराम लगेगा। यह है पूर्ण विराम और यह है अर्ध विराम। तो देखो ये लंबी चौड़ी बात, पूरा सा लगभग एक उपवाक्य कह दिया, फिर एक उपवाक्य कह दिया, फिर एक उपवाक्य कह दिया, और इन तीनों को मिलाकर के आपने एक बात कही, लोग एकत्र हो रहे थे। तुम्हें सबसे पहले अच्छी रणनीति बनानी होगी। देखो कितना बड़ा वाक्य, रणनीति के अनुसार काम करना होगा। पहले रणनीति बनाओ, फिर रणनीति के अनुसार काम करो, और फिर जो बाधाएं आए उन्हें दूर करना होगा। यानी कुल मिलाकर के आपको तैयारी कैसे करनी है, ये एक बात करनी थी एक वाक्य में। इस वाक्य में ये तीन उपवाक्य हो गए और तीन उपवाक्यों के बीच में ये अर्धविराम लगा। ये बेसिक कॉन्सेप्ट समझते चलिए। जब ये कॉन्सेप्ट समझ जाएंगे ना तो आगे चल करके फिर प्रश्नों के उत्तर देने में कॉन्फिडेंस रहेगा, वरना तो आप नुकसान उठाएंगे। देखो अल्प विराम, कॉमा, ये कॉमा दो शब्दों के बीच में, वो था दो उपवाक्यों के बीच में अर्धविराम। संज्ञाओं, सर्वनामों, विशेषणों, क्रियाओं को अलग करने हेतु। देखिए सुनील कुमार और नरेंद्र खेल रहे थे, ये संज्ञा है। अगर ये नहीं लगाओगे ना तो सुनील कुमार एक संज्ञा हो जाएगी, सुनील कुमार हो जाएगा, और इसके हटाने से सुनील अलग हो गया और कुमार, यहां तीन लोग हो गए, एक दो तीन, ये तीनों संज्ञाएं हैं, संज्ञा। अब देखो सर्वनाम, भानु प्रिया और अनीता पढ़ रही थी, संज्ञा। अब अगर ये हटा दो, भानु प्रिया एक हो जाएगी।
मैं, आप और ये सभी, मैं, आप और ये सभी, देखिए सर्वनाम के बीच आ गया। मोटे, दुबले, छोटे, बड़े सभी लोग सभी लोग बीमार पड़ गए। आप देखिए, मोटे, दुबले, क्या है ये? विशेषण है। और क्रिया देखिए, खाया, पिया, खेला और सो गया। लड़का जो है, खाया, पिया, खेला और सो गया। ये देखो, लास्ट में तो और लगेगा सब में। ये और है, ये और है, लेकिन अगर उसके पहले कॉमा लगेगा तो देखो, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया कोई भी आए, ये सब एक एक शब्द हैं, दो शब्दों के बीच संज्ञाओं, सर्वनामों, विशेषणों, क्रियाओं को अलग करने हेतु। देखो अल्पविराम, बड़े वाक्य में छोटे उपवाक्यों के बाद भी ये दूसरा है, अल्पविराम ही चल रहा है। दूसरा, वो तो एक शब्द के बाद में थी, ये बड़े वाक्य में छोटे उपवाक्यों के बाद। वह उठा, ब्रश किया, स्नान किया और चल पड़ा। वह उठा, ब्रश किया, स्नान किया और चल पड़ा। अब देखो ये छोटे छोटे उपवाक्य हैं, ये बड़ा उपवाक्य, अगर बड़ा उपवाक्य होगा इतना बड़ा, तो अगर बड़ा उपवाक्य होगा तो अर्धविराम लगेगा, और अगर छोटा सा उपवाक्य है, वह उठा, ब्रश किया, स्नान किया और चल पड़ा। संबोधन चिन्ह की तरह भी होता है। संबोधन चिन्ह देखो, सुनो मैं भी चलूंगा। आप यहां भी अगर थोड़ा सा ज्यादा ही रुकना हो तो ये भी लगाएंगे, सुनो मैं भी चलूंगा। और अगर धीरे से बोलना, सुनो मैं भी चलूंगा। कॉमा से काम चला लेते हैं संबोधन में भी। विशेष सूचना देने हेतु, विपुल जो अभी अभी आया था गिर पड़ा। ये देखो, इस विपुल के बारे में सूचना दे रहे हो, विपुल कॉमा जो अभी भी आया था। अब कौन है विपुल? विपुल आप नहीं जानते हो, तो उनका देखो विपुल वो है जो अभी भी आया था, गिर पड़ा। कॉमा यहां भी लग रहा है। अब आप आइए योजक चिन्ह, हाइफन, ये योजक जोड़ने वाला है, इन शब्दों को भी ध्यान रखिए। योजक यानी जोड़ेगा किसको? दो शब्दों को। दो शब्दों को जोड़ने, समास बनाने, कारक चिन्हों को जोड़ने हेतु। ध्यान दीजिए कहां कहां लगता है। दिन रात, समास बन रहा है, गृह कार्य, पदयात्रा, दाल रोटी, सम समास है, दिन और रात, ग्रह का कार्य। ये देखो, दिन रात द्वंद्व समास है, ग्रह का कार्य तत्पुरुष है। पद द्वारा यात्रा तत्पुरुष है, दाल और रोटी द्वंद्व है। केवल द्वंद्व में ही नहीं लगता, तत्पुरुष में भी लगता है। ग्रह कार्य, देखिए, पदयात्रा। दूसरा, देखो, ये आ गया कम से कम, इसके बीच, ये है कारक चिन्ह। किसी न किसी, अभी अव्यय हो गया। गाँव का गाँव, और दही ही दूध ही दूध। ये देखो, ही आ रहा है, का आ रहा, जब ये ग्रुप बना रहे हो आप, ये ग्रुप बना रहे हो, ये पद बना रहे हो आप, पद शब्द पदबंध बना रहे हो, वहाँ पर आपको ये योजक लगता है। कथन को स्पष्ट करने के लिए विवरण चिन्ह डैश, ये रहा विवरण। देखो, योजक होता छोटा और ये होता बड़ा, बड़ा होता है। बैठक में सभी लोग थे, इसकी जगह ये भी काम में ले सकते हैं और ये भी काम में ले सकते हैं, दोनों, पुरुष, स्त्रियाँ, बच्चे, बूढ़े आदि। देखो, बैठक में सभी लोग थे, डैश लगा दिया। कौन? ये विवरण है, उन सभी लोगों का विवरण है। सभी लोगों का विवरण कौन है? सभी लोग कौन कौन है? पुरुष, स्त्रियाँ, बच्चे, बूढ़े आदि। ये विवरण चिन्ह लगाया। और इसमें यह भी लग सकता है, वरना सामान्यतः आप लोग इसको काम में लीजिए। आप इनका ध्यान रखना, ये बहुत कमजोर है। ध्यान क्यों रखना? इसको ज्यादा डिटेल में बता रहे हो, इसका कारण बता रहे हो, उसकी वजह बता रहे हो, और डैश करके लिखा ये बहुत कमजोर है। कभी-कभी विवरण चिन्ह जो है ये और अपूर्ण विराम ये वाला विकल्प से भी काम में आ जाते हैं। व्यास ये भी काम में ले लेते हैं और ये भी काम में ले लेते हैं। या विवरण चिन्ह देखिए, ये ये हमारा विवरण चिन्ह तो है ही डैश, ये हमारा एक्सप्लेनेशन का, इसको निर्देशक चिन्ह भी कहते हैं। निर्देशक, निर्देश दे रहा, एक्सप्लेनेशन मार्क, किसी कथन का विस्तार करने या स्पष्ट करने हेतु। लोग बीमार होते हैं लापरवाही से। देखिए क्यों बीमार होते हैं, उसके कारण दे रखे नीचे। लोग बीमार होते हैं, अब ये उसका एक्सप्लेनेशन है बीमार होने का, लापरवाही से। और ये देखो यहाँ पर एक बार में कॉम सेमी कॉलन लगा दिया, व्यायाम न करने से और और आ गया, और गंदगी में रहने से, अब पूर्ण विराम आएगा। यहाँ लोग बीमार होते हैं, यहाँ पूर्ण विराम नहीं लगेगा।
बात पूरी नहीं हुई। बीमार होते हैं, इसके कारण दे रखे और यहाँ लगेगा पूर्ण विराम। लोग बीमार होते हैं, विस्तार, लापरवाही से, व्यायाम न करने से और गंदगी रहने से। पत्र लिखने में विषय संदर्भ आदि के बाद भी विषय लिखा आपने, पत्र लिख रहे हो, विषय लिखा, फिर आपने ये लगा दिया। अब आगे यहाँ विषय लिख रहे हो, संदर्भ शब्द लिखा, संदर्भ लिखना आपको, तो ये लगा दिया और फिर आप यहाँ संदर्भ लिख रहे हो। तो विषय और संदर्भ लिखने के समय भी ये है निर्देशक चिन्ह या एक्सप्लेनेशन मार्क काम में आता है। ये लाघव चिन्ह, लाघव यानी लघु, लघु से बना है ना, किसी शब्द को छोटा बना दो, छोटा बनाने के लिए। ये डॉक्टर है और डॉक्टर को आपने छोटा बना दिया, ऐसे बना दिया। आपने पंडित है ये, ये पंडित है और पंडित को आपने ऐसे बना दिया, ये बना दिया ना, ये ये लगा दिया ना, यही तो है ये। देखो, किसी शब्द को लघु रूप में लिखने हेतु डॉक्टर ये लगा दिया, ये भी चलता है और ये भी चलता है, पंडित ये भी चलता है और ये भी चलता है। ये देखो संस्कृत के लिए स के ऊपर बिंदी, ये का कारक हमारे शब्दकोशों में ऐसे लिखे रहते हैं, संक्षेप में लिखे रहते हैं, वो क्या है वो शुरू में बता देते हैं शब्दकोश। का आए तो समझ लेना भाई कारक, क्योंकि शब्दकोश को संक्षेप बनाना होता आगे। ये पूब, ये पुल्लिंग है। अब लोप वर्जन चिन्ह, इलिप्सिस मार्क, ये तीन बिंदी लगा देते, तीन भी लगा देते, चार पाँच भी लगा देते, कोई खास नहीं। लेकिन किसी कथन को न कहने हेतु, पाठक की कल्पना के लिए छोड़ने हेतु, देखो देखो सावधानी से बोलना, वरना सावधानी वरना पिटाई हो जाएगी। अब आप कहना नहीं चाहते कि पिटाई हो जाएगी, वरना के बाद में डॉट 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 लिख दिया, कल्पना कर लो वरना तो क्या होगा, तो ये लगा दिया आप दिया। रिक्त स्थान छोड़ने के लिए, रिक्त स्थान छोड़ने के लिए देखो राजस्थान में जिले, ये छोड़ दिया ना, प्रश्नों में छोड़ देते। मध्य प्रदेश में इतने जिले, अब आप भरते रहो यहां तैंतीस। अवांछित बात को छिपाने के लिए उसने मुझे गाली देते हुए कहा कि यहां है गाली, और गाली को छोड़ दिया। आप देखा होगा टीवी वगैरह पे, वहाँ पर डॉट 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 लगा देते हैं कि साहब इनका रिकॉर्डिंग है, रिकॉर्डिंग का जो है ट्रांसक्रिप्ट बता रहे हैं, वो रिकॉर्डिंग क्या, उन्हों की बात क्या चीती हुई बात आती है, और जहाँ पर गंदी भद्दी बात होती है वहाँ पर डॉट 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 लगा देते हैं। ये वो है। उसने मुझे गाली देते हुए कहा कि ये गाली है यहाँ पर, उसको डॉट डॉट डॉट। और तुम यहाँ आए ही क्यों? बाद में ये कहा, पहले तो गाली दी और फिर ये कहा। एकल अवतरण चिन्ह देखो, इसको ध्यान से देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चिन्ह है। एकल अवतरण, सिंगल अवतरण अवतरण चिन्ह देखो दो तरण है, ये द्वि अवतरण है, ये रहा। इसमें देखो यहाँ गांठ यहाँ नीचे लगती है और यहाँ ऊपर लगती है, यहाँ देखो नीचे लगती है और यहाँ ऊपर लगती है गांठ, ये ध्यान रखना, ये लग रही, ये लग रही है। अब देखो ये सिंगल भी होता है, डबल भी होता है। अभी बात सिंगल की कर रहे हैं, सिंगल इन्वर्टेड कॉमास, किसी शब्द या वाक्यांश को विशिष्ट अर्थ देने के लिए, किसी शब्द को या शब्दों के समूह वाक्यांश को। जयशंकर प्रसाद, अब देखो प्रसाद के लिए लगा दिया, ने कामायनी लिखी है, कामायनी के लगा दिया आपने। अब प्रसाद का अर्थ होता है प्रसन्नता, देवता की भेंट, देवता का प्रसाद, और प्रसाद का मतलब होता है कृपा, ये प्रसाद होता है। तो प्रसन्नता, देवता का प्रसाद और कृपा, ये है प्रसाद। और कामायनी लिखी है, अब कामायनी तो काम की पुत्री है, कामदेव की पुत्री, उसका नाम था श्रद्धा, वैदिक पात्र है श्रद्धा। अब श्रद्धा एक लड़की का नाम था जिसके बेटा जो है मनु से फिर मानव पैदा हुआ और हम उन्हीं की औलाद है। तो वो श्रद्धा तो वैदिक पात्र था, स्त्री थी एक, उसका नाम था कामायनी। कामायनी काम की पुत्री, लेकिन यहां कामायनी का अर्थ हो गया महाकाव्य। ये महाकाव्य गोदान, प्रेमचंद। अब देखिए प्रेमचंद ने गोदान लिखा। अब गोदान के जो ही ये लगेगा तो ये उपन्यास बन जाएगा। अब ये गाय का दान, गाय का दान नहीं रहेगा, उपन्यास का नाम हो जाएगा। इसका मतलब किसी शब्द या वाक्यांश को विशिष्ट अर्थ देने के लिए प्रसाद का दे दिया, भाई मुझे जयशंकर नहीं कह करके प्रसाद कहिए, और मेरी उस, वो पुस्तक मैंने कामायनी लिखी। रामधारी सिंह कह रहे हैं भाई मुझे तो दिनकर कहो, सूरज कहो, मुझे तो दिनकर कहो। और कुरुक्षेत्र लेकर अमर हो गए, कुरुक्षेत्र लिखकर, कुरुक्षेत्र तो हरियाणा का कस्बा है। या आ, किसी कथन को न कहने हेतु इसके बाद अल्पविराम क्यों लगाया? अल्पविराम कहां लगाया जी? पहले आपने देखो, अगर यहां कहां लगाया, कहां लगाया, अब अल्पविराम कहां लगाया? अल्पविराम तो इसको कहते हैं, या आगे चलिए देखिए, सबको चुपड़ी रोटी सुविधाएँ चाहिए। अब चुपड़ी रोटी का क्या अर्थ हुआ? यह अर्थ हुआ सबको चुपड़ी रोटी चाहिए। अब चुपड़ी रोटी का अर्थ रोटी पर घी लगाई रोटी से नहीं मतलब, उसका अर्थ है ये सुविधाएँ। तो विशेष अर्थ दे दिया ना चुपड़ी रोटी को, एकल अवतरण में कर दिया इसलिए। आ, देखो छोटू सिंह जी, अभी जो है ना इसके साथ चलो, आपके प्रश्नों को ध्यान में रखो, इसके साथ समझते चलिए। लेकिन ठंडी करके खाओ भाई, ठंडी, ये ठंडी एक शब्द दे दिया, ठंडी का मतलब संयम से ठंडी करके खाना। अब ये कोई ठंडी जो है यहां पर ठंडे टेम्परेचर के ठंडे होने से थोड़े मतलब है। अब ये देखो उद्धरण, इन्वर्टेड कामाज, उद्धरण चिन्ह, ये तो अवतरण चिन्ह है। किसी दूसरे का कथन, किसी कथन को ज्यों का त्यों प्रस्तुत करने के लिए। ऐसे कैसे? देखो, रामधारी सिंह दिनकर ने कहा कि कुरुक्षेत्र मेरी उत्कृष्ट रचना है। यह शब्दावली रामधारी सिंह दिनकर की थी ज्यों की त्यों। तो अब ज्यों की त्यों बताने के लिए आपने यह लगा दिया कुरुक्षेत्र मेरी उत्कृष्ट। अब देखो आप यहां पर क्या क्या है, इस पर प्रश्न बन जाएगा। देखो यहां पर है एकल अवतरण चिन्ह, इसके बाद में यह है विवरण चिन्ह, यह भी एकल अवतरण चिन्ह, और यह है अवतरण चिन्ह या उद्धरण चिन्ह। इसको अवतरण चिन्ह भी कहते हैं, अवतरण। वो है एकल अवतरण, यह है एकल अवतरण और यह है अवतरण चिन्ह। आगे देखिए, जयशंकर प्रसाद ने कहा कि, यहां देखो डैश आना चाहिए, कामायनी मानव के विकास की मनोवैज्ञानिक गाथा है। यह कथन कामायनी मानव विकास के मनोवैज्ञानिक गाथा है, ये जयशंकर प्रसाद का कथन है। कामायनी मानव के विकास की मनोवैज्ञानिक, उनका स्टेटमेंट और ज्यों का त्यों। ये देखो यहां पर ऐसा रामधारी सिंह दिनकर ने कहा कि इसको हटा दो, इसको भी हटा दो, कहा कि कुरुक्षेत्र उनकी उत्कृष्ट रचना है। बिल्कुल आप देखिए, ये ये पहले जो था ना बिल्कुल एक्टिव, ये पैसिव वॉइस में बदल दिया। कुरुक्षेत्र उनकी उत्कृष्ट रचना।
तो लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करें, बिल्कुल जैसा का जैसा कथन, ये कथन दिनकर का है और ये कथन ज्यों का त्यों, ये जयशंकर प्रसाद का, इसलिए ये ऐसे ही होगा। मोहन ने कहा, डैश करके, मैं कल भी आऊँगा। वरना तो ये कहते मोहन ने कहा कि वह कल आएगा। मोहन ने कहा और यहाँ की आ जाएगा, हट सब हट जाएगा सब। मोहन ने कहा कि वह वह कल आएगा। लेकिन अगर आप उसका वाक्य वैसा का वैसा ही कहना चाहते हो तो फिर ये इन्वर्टेड कामा लगेगा। एमपीपीसीएस में आ चुका है। अब लघु कोष्ठक देखो, स्मॉल ये रहा, ये लघु कोष्ठक है और ये एक बड़ा कोष्ठक है, ये बड़ा है और ये छोटा है। देखो कहाँ लगता है, किसी शब्द का अर्थ स्पष्ट करने के लिए उसके समानार्थक शब्द को कोष्ठक में रखा जाता है। देखो शब्द के विभक्ति कारक चिन्ह लगने पर वो पद बन जाता है। शब्द के विभक्ति कारक चिन्ह लगने पर देखो, अब विभक्ति का अर्थ समझ में नहीं आया तो आपने इसको यहाँ लिख दिया कि विभक्ति का मतलब होता कारक चिन्ह तो समझते हो ना, कहां वो तो जानते हैं, उसे ही विभक्ति कहते हैं। किसी शब्द का अर्थ स्पष्ट करने के लिए, इस विभक्ति का अर्थ स्पष्ट करने के लिए उसके समानार्थक शब्द को, ये उसका समानार्थक शब्द है, उसको कोष्ठक में रखा जाता है, ये कोष्ठक में रख दिया। किसी शब्द का अर्थ स्पष्ट करने के लिए उसके समानार्थक शब्द को कोष्ठ में रख, इसका मतलब क्या हुआ? अगर आपको इसका अर्थ आता है तो फिर इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, और अगर आपको इसका अर्थ नहीं आता तो फिर इसको पढ़ लीजिए और इसका अर्थ समझ लीजिए। इसके लिए कोष्ठक है। दूसरा देखो, नाटक में रंग निर्देश, रंग निर्देश ये तो जो है योजक है। रंग निर्देश, रंग मीन्स अभिनय का निर्देश देने के लिए। कैसे देखो, भरत सर झुकाकर, देखो इसको ब्रैकेट में लिखा। अब सर झुकाकर भरत का कथन नहीं है, ये डायरेक्शन है कि भाई भरत ये बात कहेंगे तो कैसे कहेंगे, यूँ सर झुका के कहेंगे। तो ये सर झुकाकर, मेरे अग्रज राम के वनवास का कारण मैं ही हूँ, मेरे बड़े भाई को जो वनवास मिला उसका कारण मैं हूँ, क्योंकि मेरी माँ मुझे राजा बनाना चाहती थी, मैं नहीं होता तो काय को। तो देखो यहाँ पर ये जो रंग निर्देश दिया इसको भी ब्रैकेट में देते हैं। अब जो बोलने वाला, भरत को बोलने को ये नहीं बोलना, उसको आगे जो है ये कथन बोलना।
बड़ा कोष्ठक चिन्ह देखिए, ये ये कहाँ आता है? कोई अतिरिक्त कथन करने हेतु। अभी आप ज़्यादा परेशान मत हो धीरे धीरे जब मैं एग्जाम्पल दूँगा ना, सब एक एक करके आपके दिमाग में समझ में आ जाएगा। लेकिन सैद्धांतिक बात को पहले समझ लेना चाहिए। उसके बाद जब प्रैक्टिकल करेंगे, प्रश्न पूछेंगे, तब चीज़ पक्की होगी, मज़बूत। अभी ये सारा गडमड हो जाएगा, ये सब गडमड एक एक करके फिर निकलता जाएगा। इसलिए आप घबराई मत कि लो साहब इतने आ गए, अब हमको याद के सब याद रह जाएगा। जो जो प्रश्न आएँगे त्यों त्यों सब समझ में आ जाएगी। कोई अतिरिक्त कथन हेतु किसी नाटक के दृश्य लेख की पृष्ठभूमि प्रस्तुत करने के लिए उस सामग्री को बड़े कोष्ठ में प्रस्तुत, क्या मतलब हुआ? देखो, कोई ये यहाँ से ये ये जो है, ये आपका निबंध शुरू हो रहा है, या कोई किताब शुरू हो रही है, या कोई नाटक शुरू हो रहा है। अब उस किताब वो क्यों लिखा, निबंध क्यों लिखा आपने, किसने प्रेरणा दी, कहाँ गए, कोई अतिरिक्त सामग्री, अतिरिक्त बात कहना चाहते हैं आप, तो फिर ये बड़ा ब्रिकेट होकर के ये कई लाइन में चल सकता है, ये दस लाइन तक चल सकता है, दस लाइन तक ये बात कह सकते हो आप इसको। तो ये अब ये ब्रैकेट में क्यों है कि ये मुख्य लेख का पार्ट नहीं है, ये अतिरिक्त पार्ट है। अगर आप इसको पढ़ लोगे तो फिर नीचे की बात को और अच्छी तरह से समझ में आओगे। ये विषय वस्तु नहीं है, ये विषय वस्तु की पृष्ठभूमि है, भूमिका है। तो भूमिका के लिए हम लोग ब्रैकेट में काफी बड़ी सामग्री लिखते हैं। परीक्षा की दृष्टि से बहुत कम इंपॉर्टेंट है, इतने में एग्जामिनर फंसेगा नहीं, उलझेगा ही नहीं। फिर भी हम एक प्रश्न कैसे भी नहीं छोड़ सकते। देखो, स्मरण हंस पर दो तीन बच्चों और बचे, चिंता करने की बात नहीं। स्मरण भूल गए थे, अब याद आ गया, इसलिए स्मरण चिन्ह। हंस पद, हंस कैसे चलता है? हंस ऐसे चलता है यूँ, इसको काक पद भी कहते हैं। काक यानी कौवा, कौवे के कौवे के निशान भी ऐसे होते हैं, ऐसे, तो इसको पद कहते हैं। पद यानी पद चिन्ह है इसके, और इसको त्रुटि चिन्ह भी कहते हैं। तो काक पद भी कह दिया, हंस पद भी कह दिया, और स्मरण भूल जाने तब याद। देखो कैसे होता है, किसी शब्द या वाक्यांश के भूल जाने पर उसे जोड़ने हेतु कैसे, माली बाग में तोड़ रहा था कि अचानक आ गया, ये आपने लिख दिया। फिर आपने दोबारा पढ़ा कि माली बाग में अरे क्या तोड़ रहा था, अरे फूल फूल तो छोड़ दिया हमने, अब कहाँ लिखो, ये तो इतना लिख दिया, इतना लिख दिया आपने।
तो फिर अब क्या करो? तो क्या करो, क्या ऐसे लगाया, इसको ऐसे भी लगा देते हैं, ऐसे यूँ लगाया, ऐसे भी लगा दो, चाहे ऐसे लगा दो, यूँ लगा करके ऊपर लिख दो। यहाँ पर, यहाँ ऊपर लिखा हुआ है, ये पूरी ऊपर लाइन चल रही है, दो लाइनों के बीच में ऐसा लिख दिया। कुछ लोग गलती से इसको यूँ नीचे लिख देते हैं, नीचे मत लिखिए, ये हमेशा ऊपर लिखा जाता है। कि अचानक बंदर आ गया, फिर भूल गए आप, तो बंदर को फिर लिख दिया आपने, ये बंदर आ गया। ये है स्लैश, सब जानते हैं आप स्लैश, ऑब्लिक मार्क। स्लैश का मतलब दो में से एक। देखो स्मरण चिन्ह, इसको चाहे स्मरण चिन्ह कह दो, चाहे इसको हंसपद कह दो, चाहे इसको काकपद कह दो, और चाहे इसको त्रुटि चिन्ह कह दो, सब एक ही चीज है। या इसका मतलब है या, तो या को हम लोग ऐसे लिखते हैं स्लैश। और ये अनुवृत्ति चिन्ह, अनुवृत्ति मींस बार बार उसी को रिपीट करना। श्रीमती ज्योत्सना, अब फिर यहां लिखते श्रीमती, फिर यहां श्रीमती, इतना क्यों लिख रहे हो भाई? इसकी जगह ये लगा दीजिए, इसका मतलब ऊपर वाला यही है, ये लगा दिया, इसका मतलब ऊपर वाला भी है। ये श्रीमती सुष्मिता और ये श्रीमती अनुष्का है। अब बस हो गया काम। अब देखो पिछली परीक्षाओं में कैसे आए, अब इसके आधार पर आप लोग करते जाइए और मैं आपको एक्सप्लेन करता जाऊँगा। देखो आरआरबी एग्जाम में आया, इनमें से हंस पद का चिन्ह कौन सा है बताइए। बस आ, सुधीर कुमार समझ में नहीं आ रहा है, समझ नहीं आ रहा है बिल्कुल। इसका मतलब है कि काफी इधर उधर की चीजें बहुत देखते हो, माथे से कचरा साफ करो, कचरा साफ करो। या शाबाश। देखो ये विदार और सूर्य, प्रमाण, मुकेश, उम्मीद, सोम, तो ये चार या चार पे आ गए आप। तो आप देखिए, तो आप तो कह रहे हो तो समझ में नहीं आ रहा, आप तो कह रहे थे समझ में नहीं आ रहा, और यहाँ तो मुझे किसी की गलती नहीं लग रही। ये देखो एक ये ये इसकी गलती आई है, एक एक कर गया चुनाव, एक चुन एक चुन गया, यस बिल्कुल, बाकी सबके यही है। अच्छा बताओ इसे क्या बोलते हैं? इनके नाम लिखो, इनके तीनों के नाम लिखो, तीनों के नाम लिखो।
कौन सा एसएमएस भेज रहे हो भाई? भीमाराम, विष्णु एंड वीरेंद्र, उमेश और अंकित, छोटू सिंह, भीमाराम, बिदर सिंह, अंकित, भरत सिंह, राय सिंह, अभय सिंह, अभय सिंह। आपके कमेंट आ रहे हैं सतीश धाकड़ जी, लेकिन मैं अब कमेंट कौन सा देखता, मैं तो पढ़ाने में लग रहा था। पढ़ाने में मैं इधर नहीं आऊंगा, वरना तो फिर ये चक्कलस कई महीनों तक ही चलती रहेगी। या मुकेश चौधरी कह रहे हैं बहुत ही अच्छे समझ में आ रहा, तो अभी दिमाग कंसंट्रेशन लगाएगा सर। या गलत पढ़ा हुआ सीख <laughs> सीखा बीकाराम कह रहा है, बीकाराम <laughs> क्या बताएं, बीकाराम कहां कहां से गलत पढ़ लिया रे, <laughs> गलत पढ़ लिया, <laughs> गलत पढ़ लिया, टाइम लगता है ठीक को बुलाने में, है। यस, अभी ये चीजें याद होते जाए। या अर्ध तत्सम नहीं होते क्या? यहां शब्द होते हैं अर्ध तत्सम भी। क्या देखो, इनमें से उद्धरण का चिन्ह कौन सा है? शाबाश शाबाश, ये आगे देखिए, ये पुष्पेंद्र आ गए, आ, आ रहे हैं सबके एसएमएस आ रहे हैं आपके, नरेश और सुमान, मुकांद, देवेंद्र कुमार, तो तन्मय चौधरी, जीत और अंकित, और कवि है और भूखा और पूजा मीना बिल्कुल, और ऋतिक है, दिनेश, पूजा, संकिता, अंकित और भीमाराम, लक्ष्मी शंकर और बनवारी, और पूजा काकस और मुकेश चौधरी, और या इनमें गणित में भी लगते हैं, बिल्कुल सही। ये इनमें से काफी इसके आधार पे बहुत कंप्यूटर बना सर, कंप्यूटर की लैंग्वेज बनी इस आधार पे। स्लैश अलग चीज है, आप देखिए। यस, ये रही, ये तो आप जानते हो विस्मयादि बोधक चिन्ह या संबोधन चिन्ह है।
ये इसको कोई बताने की ज़रूरत नहीं है प्रश्नवाचक चिन्ह है। और ये आप अभी भी बता चुके कि अर्धविराम है। ये पूरे बड़े वाक्य के अंश के बाद आता हो। या इनमें से संबोधन का चिन्ह कौन सा? कैसे? प्रश्न बनाने में पसीना आता है, वाक्य बना करके पूछने में। इसलिए सब ऐसे ऐसे डायरेक्ट पूछ लेते हैं। नाम पूछ रहे हो, अभी तो नाम पूछ रहे हो, इसका प्रयोग तो पूछ ही नहीं रहे। या बिल्कुल पूजा मीना आ रहे हैं ना आपके पूजा मीना? आ, पहले नहीं आ रहे थे लेकिन अब सब क्या आ रहे हैं। सुनीता है विक्रम है राय सिंह है अर्जुन मीना बिल्कुल आपके आ रहे हैं तन्मय चौधरी अर्जुन मीना और किशन और पुष्पेंद्र अजय। आसान टॉपिक है ये बिल्कुल आसान है इसमें नंबर छो, छोड़ना बेकार है। या बिल्कुल ओम प्रकाश और मानवी और योगेंद्र और वीरेंद्र विष्णु सुनीता मनोज वीरेंद्र सुरेंद्र पीयू और विशन शंकर और ओम प्रकाश और बेअंत सिंह और मानवी और ममता और योगेंद्र और या। ये देखिए विस्मयादिबोधक चिन्ह राइट। और ये जो है ये आगे के लिए प्लस माइनस का तो है और ये इनमें इनमें से संबोधन के ये एल आई सी में डबल ए ओम पूछ लिया यहाँ पर पूछने की बात है। ये देखो ये इधर की तरफ़ जो जाएगा वो वो है ग्रेटर की तरफ़ और प्लस और माइनस है। थोड़े गणित के आगे इसमें। इनमें से देखिए इनमें से अल्प विराम का चिन्ह कौन सा है? अल्प विराम कौन सा? आप क्या आ रहे हैं? कहे संदीप जी, संदीप चौधरी आप क्या आ रहे हैं? राकेश तन्मय चौधरी संदीप चौधरी प्रताप सर भीकाराम, प्रताप सिंह और दिनेश और मैथ्स बाई राकेश शर्मा। मेरा भी बिल्कुल कमेंट आ रहा है विक्रम और पूजा कॉकस तन्मय चौधरी और मानक राम और ओम प्रकाश और मनोज और पल्लवी और अंकित और सुरेंद्र खुशी, गोपाल सिंह, नरीजा और रंजन प्रतीक और सोम, सुरेंद्र और मुकेश और प्रताप सतीश और पल्लवी और अर्जुन और बिंदर सिंह, अजय और ओम प्रकाश, सुनीता, सुरेंद्र और प्रदीप और ममता और दिनेश और भीका भाई, सुनीता, सुरेंद्र, बियंत सिंह। या ये देखिए, बिल्कुल तीसरा आ गया आपका। और ये क्या आ गया बताओ, इसको क्या लिखेंगे? इसका नाम लिख दीजिए, इसका नाम लिख दीजिए। ये क्या है इसका, ये क्या है? इसका नाम लिखेंगे आप। हाँ, बीमा दिनेश और पूजा और राजरानी और पूजा काकस, मनीष देवरताल और सुनीता और विक्रम और पुष्पेंद्र और ओम प्रकाश प्रतीक और भीमा और सुनील और अर्जुन सतीश और कवि और वीरेंद्र दिनेश। या इस योजक है, योजक, शाबाश, योजक है, योजक है, दो शब्दों के बीच आता है। बिल्कुल, दिन रात, दिन और रात, दो शब्दों के बीच।
अब देखिए, इनमें से वर्जन चिन्ह आर एस आर टी एस में एग्जामिनेशन में आया, इनमें से वर्जन चिन्ह कौन सा है? यह से वर्जन है, ये विस्मयादिबोधक है, ये स्पेस के लिए है, और ये है लाघव चिन्ह, लाघव छोटा बनाना, डॉक्टर लिखना, राइट, लाघव। देखो, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में विराम चिन्हों का संगत प्रयोग हुआ है? इसको कल करेंगे सब, इसको कल करेंगे, इस प्रश्न को कल करेंगे। कल कुछ और प्रश्न जो है आपके लिए लाते हैं और कल इस, इसको और करके फिर इसको करेंगे। आज काफी चीजों, इसके लिए साथ साथ मेरी जो किताब है ना, किताब आपके पास है, किताब आपके पास, आज क्लास हुई थी ना सुबह, सुबह क्लास हुई थी, सुबह रीट की नहीं हुई थी केवल, लेकिन या अरे यार क्या बताएँ, प्यास लग रही है, मैं दौड़ता भागता आया हूं कहीं से, दूसरी जगह से, सेक्रेटरीट गया, डायरेक्टरेट गया, कहाँ कहाँ हांडता हुआ आपकी क्लास के लिए आया, तो ऐसे करके आते, फिर चाय, अब इतनी देर में फिर पानी पीने की इच्छा हो रही है और वो चाय भी ठंडी हो गई थी। राइट, आप लोग इसको देखिए। आ, सूर्य रुद्र प्रताप सिंह, आ, मन शांत नहीं रहता, ये सवाल तो काफी बड़ा है, लेकिन अगर ये सोच ले कि मेरे सामने ड्यूटी है, मेरा आज एक दिन है, इस दिन में इतने घंटे और इतने घंटे मैंने ये काम कर लिया, बात खत्म, बस उसके आगे, इसके आगे कुछ काम मेरा नहीं हो सकता। मेरे हाथ में अपॉइंटमेंट लेटर देना नहीं है, मैं खुद अपने उस पर नहीं करूँगा। मेरे हाथ में अपना दिन भर में जो पढ़ाई करने का जितना काम वो कर लूँगा, बात खत्म, बस बात वहीं खत्म करो, उससे आगे मत ले जाओ। इससे जो सबसे बड़ा फायदा होगा कि जो आप पढ़ोगे वो आपको ज्यादा याद रहेगा, आप बेचैन नहीं रहेंगे, और जो आप चाहते हो, जो आपका लक्ष्य वो अधिक मजबूती के साथ पूरा होगा।
इसलिए आप टेंशन मत लाइए। हमारा काम नौकरी लेना, प्राप्त करना नहीं है। हमारा काम पढ़ना है और पढ़ने के परिणाम से नौकरी मिला करती है। इसलिए पढ़ने पर ही ध्यान दो, यही हमारे जिम्मे है। बस फिर बाकी चीज़ें अपने आप हो जाएँगी। मैं यहाँ कोई निराश नहीं कर रहा, मैं रियलिस्टिक बात बता रहा हूँ। जो हम लोग टेंशन में रहेंगे, बेचैन रहेंगे, तो फिर जो कुछ दिन भर हम जितना अच्छा काम कर सकते हैं वो नहीं कर पाएँगे। और अगर हम, हमारे पास में जो कुछ है वो यही है कि हम पढ़ सकते हैं। आराम करो फिर पढ़ो, आराम करो फिर पढ़ो, बस इधर उधर बात करो। हमेशा पढ़ना, मन मत पढ़ने की इच्छा नहीं, ओके उस समय मत पढ़ो, जब पढ़ने की इच्छा हो तब पढ़ो। ऐसा करके जब आप अपने आप को करोगे तो होगा। बस आज यहीं पे मैं समापन करता हूँ।
सर नहीं आ रहे आज चाहे ब्रजेश सर नहीं आ रहे।
है? आज ब्रजेश जी की क्लास नहीं होगी मित्रों, और आज उनका कहीं बाहर जाना हो गया तो हिस्ट्री की क्लास नहीं होगी आज। बस यहीं पर हम लोग समापन करेंगे। ओके, नमस्कार।